Good morning to all of you student. Today you will learn uh, here the PLC programming. और आज की क्लास बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, आप लास्ट तक देखें। और आज की क्लास में आप कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट सीखेंगे जो home automation as well as आपके सिक्योरिटी सिस्टम से रिलेटेड हैं। किसी बिल्डिंग को या किसी घर को हम होम ऑटोमेट करें या किसी टैंक को ऑटोमेट करें या उसे सिक्योरिटी सिस्टम से रिलेटेड करें। आप आज टाइमर के फंक्शंस देखेंगे, कन्वेयर बेल्ट को चलाने के लिए जो हम टाइमर सिस्टम का यूज़ करते हैं, काउंटर सिस्टम का यूज़ करते हैं, इन सारी चीज़ों को आप स्टडी करेंगे आज। You should have to study here. तो चलिए फिर हम लोग जल्दी से स्टार्ट करते हैं। और class representative please inform to the student they must have to attend the class regularly to get the beneficial of this one. तो चलिए जल्दी से हम लोग स्टार्ट करते हैं और इसको जल्दी कैलकुलेट करते हैं फटाफट, ठीक है। तो जैसे हम लोगों को स्टडी करनी है, वो पहला कॉन्सेप्ट ये है कि भाई कैसे हम अपने घर में दो टैंक यानी कि पैरेलल टैंक हैं जिनके रिजर्वायर्स हैं, और उस एक रिजर्वायर से हम किस तरीके से सिस्टम को कंट्रोल करें लिमिट स्विच को यूज़ करके। तो प्रीवियस लेक्चर में हम आपको लिमिट स्विचेस के बारे में एक्सप्लेन कर चुके हैं। I explained about the limit switch in previous lecture, so you should have to pay your attention here. तो जैसे देखिएगा ध्यान से और क्लियरली हम चल रहे हैं। जैसे मान के चलिए यहाँ पर एक टैंक है, there is a tank, okay, there is a tank and there is also a tank. Suppose there is also a tank and this one is connected to, suppose let it be, and, uh, suppose it is connected to the system of this one, and there is a pump, there is a pump, it is reservoir 1 and it is reservoir 2। और आप देखिए इसको कैसे ये काम करेगा। तो जैसे सिंपल सा एक एक स्टेप बढ़ेंगे, बहुत ध्यान समझिएगा बेटा, it is the one of the most precious concept for that one. और आप एक एक स्टेप को समझते हुए चलेंगे, आपको बिल्कुल आसानी से समझ में आएगी, ठीक है। तो जैसे हमने कहा कि रिजर्वायर नंबर 1, रिजर्वायर नंबर 2, अब हम इतना सा चाहते हैं, मान लीजिए, अ, ऐसे समझ लीजिए, there is the inlet port and inlet port को हम कहेंगे solenoid, solenoid number one, and there will be the outlet port so attached with the solenoid number two. तो अब आप देखिएगा किस तरीके से ये काम करता है। सपोज आपने कहा इस रिजर्वायर से इस रिजर्वायर को हमें क्या करना है, फिल करना है, ठीक है। तो हमने कहा सोलेनॉइड नंबर वन कह दिया, सोलेनॉइड नंबर टू कह दिया। अब हम चाहते हैं कि ये पंप आप एक बटन को पुश करें और वो कंटिन्यूअसली क्या करने लगे, ऑन हो जाए। तो अब देखिएगा ध्यान से, मान लीजिए आपने कहा कि यहाँ पर एक हम प्रोग्राम बनाते हैं, एक जनरल सा एक ड्राइंग बनाते हैं इसके लिए। तो जैसे हम कहेंगे कि भाई देखिए यहाँ पर हम एक ड्राइंग बना रहे हैं, ध्यान समझिएगा। आपने कहा कि सर देखिए एक यहाँ पर एनओ स्विच लगा दीजिए, क्या लगा देंगे, एनओ स्विच। तो ये एनओ स्विच लगा दिया हमने। एनओ स्विच को जो कि हम कहेंगे पंप है, तो पंप को हम कह देते हैं रिले नंबर वन। क्या कह देंगे, रिले नंबर वन। तो रिले नंबर वन का ये जो आपका पंप है ये एक्टिव हो जाएगा। आप देखिएगा हम कह दिया switch number one that is, तो हमने कहा स्विच नंबर वन को जैसे आप प्रेस करेंगे इस पर सप्लाई जाएगी, और जब इस पर सप्लाई जाएगी तो पंप एक्टिवेट हो जाएगा। लेकिन आप बटन को छोड़ेंगे और सप्लाई ख़त्म हो जाएगी, पंप फिर से ऑफ हो जाएगा। यानी कि ये डिपेंडेंट है इस पर ऑन होने और ऑफ होने पर। हम कहेंगे कि भाई ऑन ऑफ कराने के लिए अब हम एक बार अगर प्रेस कर दें तो ये ऑन रहे, तो आप कहेंगे इसका कॉन्टैक्ट जो है यहाँ पर whatever the contact is here of the R one, तो अगर आप इस बटन को पुश करें करंट यहाँ जाए और ये होल्डिंग ले लेगा, तो पंप कंटिन्यूअसली ऑन रहेगा और यहाँ से इसको फिल करता रहेगा। हम कहेंगे अगर एक फिलिंग होने के बाद ऑफ करना हो तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक स्टॉप बटन लगा देंगे। तो स्टॉप बटन कौन से लगाएंगे, आप कहेंगे switch number two is stop button. तो ये हो जाएगा स्टॉप बटन और ये क्या हो जाएगा बेटा, स्टार्ट बटन। किसके लिए, फॉर पंप, है ना, for P U M P pump and for pump. तो ये तो ऑन ऑफ का सिस्टम हो जाएगा। अब प्रॉब्लम ये आती है बेटा, प्रॉब्लम is there कि हमें ये काम ऑटोमेटिक करवाना है कि भाई जैसे ही टंकी आपकी खाली हो और ये ऑन हो जाए, और जैसे ही टंकी फुल हो वैसे ही क्या हो जाए, ऑफ हो जाए। तो चलिए पहले हम ऑफ होने वाला करवाते हैं कि मान लीजिए यहाँ पर किसी भी वजह से टंकी आपकी, भाई आप क्या करेंगे, बटन को ऐसे पुश करेंगे, यहाँ पर बटन को पुश करेंगे। If you push to the button you will find there The value will be, uh, the tank will start to fill. आप जानते हैं कि भाई यहाँ पर बटन को पुश करेंगे, टैंक यहाँ फिल होना शुरू हो जाएगा। और मान लीजिए यहाँ पर टैंक फिल हो रहा है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर एक सिस्टम बनाते हैं हम लोग, there will be the arrangement for this one. तो एक काम करते हैं, यहाँ पर एक लिमिट स्विच लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं? Limit switch. Limit switch क्या होती है ये हमने प्रीवियस लेक्चर में आपको बताया बेटा। So you should have to pay here the attention for this one. तो हम क्या करेंगे, देखिए लिमिट स्विच लगाएंगे और लिमिट स्विच को किस तरीके से लगाएंगे वो समझिएगा। तो हम क्या करते हैं, एक एनसी बटन ले लेते हैं लिमिट स्विच का। क्या ले लेंगे बेटा, एक NC button. We have to choose a NC button for the limit switch. तो चलिए मज़ेदार बात है, इसको समझिएगा। We have to choose here limit switch. तो यहाँ पर हमने क्या किया, अगर ये खाली हो तो मतलब भरे जैसे ही वैसे ही बंद हो जाने चाहिए। तो हम यहाँ पर एक लिमिट स्विच चूज़ कर लेंगे। We should have to choose a limit switch जो कि कैसी होगी, we have to choose this one that must be the NC type. तो चलिए देखिएगा, ध्यान समझिएगा बेटा, ध्यान समझिएगा। और एक, एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, you will learn here lot of things, very important concept. तो हमने कहा ये मान लीजिए एक लिमिट स्विच है। लिमिट स्विच अटैच किससे होगी बेटा, how did will be attach? तो लिमिट स्विच अटैच होगी आपके कॉन्टैक्ट से और कॉन्टैक्ट सप्लाई से अटैच होगा। तो जैसे हमने कहा कि ये लिमिट स्विच इसके कॉन्टैक्ट से अटैच है और यहाँ पर एक कॉन्टैक्ट है जो कि इससे अटैच हो जाता है। इस तरीके समझिए, इस तरीके समझिएगा। पे अटेंशन, थोड़ा सा ड्राइंग मेरी ख़राब है तो आप लोग कोशिश करें इसको समझने की। तो ये है, अब देखिएगा ध्यान से, ये इसके साथ क्या होगा, जब खाली रहेगा तो ये इसके साथ चिपका रहेगा और जैसे ही पानी भरेगी तो ये खुलेगा। अब ध्यान दीजिए, आपने क्या किया, यहाँ पर प्लस ट्वेंटी फोर वोल्ट दे दिया। कितना दे दिया, प्लस ट्वेंटी फोर। और यहाँ से आपने एक वायर निकाली और इस वायर को ले जाके कहाँ पर अटैच करा दिया, PLC को अटैच करा दिया। और PLC का जो आउटपुट निकलेगा वो PLC का आउटपुट किस पे पास जाएगा, मोटर के पास जाएगा, यानी पंप के पास जाएगा। तो हमने कहा ये जाएगा आपका आउटपुट एक पंप के पास। किसके पास, पंप के पास जाएगा, और ये न्यूट्रल हो जाएगा। तो आप देख ध्यान दीजिएगा, तो अभी क्या है, ध्यान दीजिए, पहले स्टार्टिंग से समझिए। आपने क्या किया, बटन को पुश किया, पुश करते ही करंट गई, करंट जाते ही एनसी बना, एनसी जाते ही होल्डिंग ले लिया। अब यहाँ पर होल्डिंग लेने के बाद ये पंप इसको फीड करना शुरू करेगा पानी। अब पानी भरते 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 यहाँ चला आ रहा है। जैसे यहाँ पहुंचेगा ये पंप ओपन होगा, जैसे ओपन होगा ये इसके कॉन्टैक्ट से जो इसमें ऐसे करके 24 वोल्ट PLC को जा रहा था वो यहाँ से जाना क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। और जैसे जब तक पानी भाई भरा हुआ है तो ये ऊपर रहेगा, ये नीचे हो जाएगा, तो पानी इस, जो इसको इनपुट जा रहा था वो जाना बंद हो जाएगा। कब तक बंद रहेगा, जब तक ये क्या करेगा, भरा रहेगा। तो ऑब्वियस सी बात है कि इसने क्या किया, ऑफ कर दिया। तो ऑफ कराने के लिए इस कॉन्टैक्ट को हम लोग यहाँ पर, जैसे PLC में दो हमने पुश बटन लगा रखे हैं ना, आप देखिएगा, तो आपने क्या कर रखा है, एक स्विच नंबर वन एनओ स्विच लगा रखी, एनओ पुश बटन, जो कि इससे कॉन्टैक्ट करा दिया। तो 24 वोल्ट से कनेक्शन है ये, तो यहाँ पर प्लस 24 वोल्ट दे दिया। एक आपने एनसी कॉन्टैक्ट लगा रखा है, then you should have to connected an NC switch number 2, और ये एनसी इससे कनेक्ट करा दिया है। तो आपने कहा स्विच नंबर वन पे, स्विच नंबर टू पे कनेक्टेड हैं, तो यहाँ सिंपली ये दोनों हैं। और साथ में क्या हो, इसका जो आउटपुट गया वो हम कह देंगे कि स्विच नंबर आपका मान के चलिए स्विच नंबर कौन कोई सा भी ले लीजिए, there is the switch number NC type का स्विच नंबर एट ले लेते हैं। तो हमने कहा स्विच नंबर एट ले लिया यहाँ पे, तो सिंपल सी बात है। तो हम क्या करेंगे, लिमिट स्विच लगा देंगे। तो यहाँ पर आप एक लिमिट स्विच लगा दीजिए। कौन से टाइप की लिमिट स्विच है बेटा, एनसी टाइप है। तो you should have to connect here a limit switch of the NC type. तो इस तरीके के हमने लिमिट स्विच लगा दी। अब पानी भरेगा तो ये ऊपर क्या करेगा, खोल देगा। जैसे उस दिन हमने आपको बताया था कि दो तरीके से लिमिट स्विच को आप यूज़ करते हैं। You have to use there the limit switch. एक ऐसा यूज़ करते हैं कि यहाँ पर इस तरीके से देखें आप, करंट यहाँ फ्लो कर रहा है, पानी भरेगा तो ये ओपन हो जाएगा, जैसे ओपन होगा ऑफ हो जाएगा। और एक लिमिट स्विच हमने आपको बताया था कि एनओ टाइप होती है, इस टाइप की। तो यहाँ पर ये पानी दोनों को देखिएगा तो ये क्या होगा, जब ये जब ये पानी जाएगा तो ये ओपन होगा, पानी नहीं होगा तो एनसी बन के करंट को पास कराएगा। आप इसे देख सकते हैं, जब पानी नहीं होगा तो ये नीचे आ जाएगा, पानी आएगा तो ये एनसी बन जाएगा। तो ये लिमिट स्विच होती है एनओ टाइप और ये लिमिट्स होती है एनसी टाइप। तो हमने क्या उनसे यूज़ की थी बेटा यहाँ पर, एनसी टाइप। क्यों? क्योंकि पानी जाने पर ये खुलता है, तो ये पानी जाने पर खुलना चाहिए। तो ये कौन सी टाइप की है, NC type. It is NC limit switch, NC limit switch number one. आपने ये कह दिया, यानी कि अब यहाँ पर देखिएगा, फिर से समझिए, आपने बटन को पुश किया, करंट यहाँ पर गई, एनर्जाइज हुआ, इसने करंट को होल्डिंग ले ली, होल्डिंग लेने के बाद मोटर पंप कंटिन्यूअसली चलने लगेगा, पंप भरता रहेगा पानी को, भरते भरते पंप जैसे यहाँ पर ऊपर आएगा वैसे यहाँ पे पहुंचेगा, ये एनओ बन जाएगा। जैसे एनओ बनेगा, जो 24 वोल्ट इनपुट पे जा रही थी वो जाना क्या हो जाएगी, ऑफ हो जाएगी। जैसे ही जाना बंद होगी, यानी कि ये यहाँ पर ऐसे ओपन हो जाएगा, जैसे ही ओपन हो जाएगा वैसे ही ये जो होल्डिंग करंट थी वो जाना बंद हो जाएगी और आपकी पंप क्या हो जाएगी, ऑफ हो जाएगी। कब तक ऑफ रहेगी, जब तक, कब तक ऑफ रहेगी बेटा, जब तक यहाँ पर पानी ऊपर है, यानी कि ये क्लोज है, यानी ये ऑफ हो चुकी है। अब अगर पानी खाली भी होने लगेगा तो ये ऑन नहीं होगी। क्यों? क्योंकि पानी खाली होगा तो करंट जाके यहाँ रुक जाएगी, यहाँ रुक जाएगी, फिर से ऑन ही नहीं होगी। अब हमको कुछ ऐसा अरेंजमेंट बनाना है कि जैसे ही पानी खाली हो तो एक लेवल के नीचे आते ही मशीन क्या हो जानी चाहिए आपकी, ऑन हो जानी चाहिए, यानी कि पंप फिर से ऑन हो जाए। इसका मतलब यह है कि जब पंप ये खाली हो तो पंप चले और इसको भरे, और जैसे ही ऊपर वाले सरफेस से पहुंचे वैसे ही क्या हो जाना चाहिए, ऑफ हो जाना चाहिए। तो चलिए इसके लिए एक और अरेंजमेंट बना लेते हैं हम लोग। तो हमने देखा कि ये किस तरीके से काम कर रहा है। Suppose we have to connect here a switch, तो यहाँ पर कैसे अरेंजमेंट बनाएंगे देखिएगा। हम यहाँ पर एक और एनसी बटन को लगाएंगे और किस तरीके से लगाएंगे देखिएगा, हम कहेंगे यहाँ पर एक और एनसी लगाइए आप इस तरीके से, और यहाँ पर इस तरीके से हमने इसको अटैच कर दिया। और इस तरीके से अटैच करने के बाद यहाँ पर हमने 24 वोल्ट इसके साथ अटैच कर दिया। और ये वाला जो टर्मिनल है, this terminal, this terminal must have to go to the past the value for this one. तो आप देखिएगा ध्यान से, पे your attention here. तो हमने इसको कह दिया ये स्विच नंबर तो 8 था, है ना, और इसको हमने कह दिया कि suppose switch number, uh, switch number 4 that is, तो हम कह देंगे स्विच नंबर 4, जो भी आप बाद में चेंज करना चाहें। तो देखिएगा, तो जैसे ही आपने कहा कि भाई स्विच नंबर, अब इसका काम देखिएगा, जैसे ही पानी इसके नीचे आएगा ये क्या हो जाएगा बेटा, ये एनसी बनेगा, और जैसे ही एनसी बने ये ट्रिगर कर देगा कि मोटर चलनी है, यानी ये मोटर चला दे। और जब पानी भरेगा पहले तो ये एनओ बन जाएगा, इसके एनओ बनने से कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, और ऊपर पानी चलता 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 चला जाएगा, और जैसे ही इसको ट्रिगर करे वैसे ही क्या हो जाना चाहिए, ऑफ हो जाना चाहिए। तो फिर देखिएगा आपने क्या किया, शुरुआत से देखिए, बटन को पुश किया, सप्लाई गई, एनर्जाइज हुआ, एनर्जाइज होकर एनसी बना, होल्डिंग ले लिया, होल्डिंग लेने के बाद ये चलते चलते ऊपर गया, जैसे ये एनओ बनेगा वैसे यहाँ से ये खुलेगा, खोलते ही होल्डिंग करंट को ब्रेक कर देगा। अब देखिएगा एक मज़ेदार बात यह है कि जैसे पानी तो भर गया, पानी भर गया पूरा, अब खाली होने लगेगा, खाली होते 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 नीचे आ रहा है, तो जब ये एनसी बन जाएगा तो करंट यहाँ रुक जाएगी, यहाँ रुक जाएगी, ऑटोमेटिकली नहीं चलेगा। तो ऑटोमेटिकली चलाने के लिए हमने यहाँ पर एक और एनसी बटन लगाया कि जैसे ही वो चलते चलते नीचे आए और इसके नीचे आए वैसे ही क्या हो जाएगा, ये ट्रिगर करेगा और सीक्वेंस यहाँ पर जैसे ही नीचे आएगा तो एनसी बनेगा, एनसी बनते ही यहाँ की 24 वोल्ट को यहाँ पर PLC पे दे देगा, जैसे ही PLC पे 24 वोल्ट जाएगा वैसे ही फटाक से क्या होगा, सिग्नल पास करेगा, पंप चलने लगेगा। तो यहाँ पर हम लोग पैरेलल में इसके क्या करते हैं, एक और एनसी टाइप की लिमिट स्विच को लगा देते हैं इस तरीके से, this is the limit switch, और इसके पैरेलल में इसको अटैच कर दीजिए। चलिए इसको हम कह देते हैं it is the switch number 8 and it is the switch number 4। Is it clear बेटा, ये बात समझ में आई? I hope कि ये समझ गए होंगे आप लोग, you did understand. तो देखिए मज़ेदार बात क्या है यहाँ पर, ये है कि भाई अब कॉन्सेप्चुअली समझिएगा, अभी सिस्टम खाली है, आपने बटन को पुश किया, एनसी बना, करंट गई, होल्डिंग ले लिया इसने, चलने लगा पंप। अब ये भरते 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 ऊपर आया, ऊपर आएगा तो ये क्या बन जाएगा, एनओ, जिससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि करंट यहाँ से जा रही है। अब ये एनओ बना हुआ है, यानी कि ये ओपन हो चुका है, तो एनओ बना बैठा हुआ है। अब पानी और भरते भरते ऊपर गया, जैसे ही सेकंड एनसी को टच करेगा तो ये वाला क्या होगा, ओपन हो जाएगा, this one will be open.
जैसे ये ओपन हो जाएगा वैसे ही आपको एक कॉन्सेप्ट समझ में आएगा कि भैया यहाँ से जो होल्डिंग करंट जा रही थी वो यहाँ से ब्रेक हो जाएगी, और जैसे ही होल्डिंग करंट ब्रेक हो गई वैसे ही आपका पंप क्या हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा। पंप ऑफ हो गया। अब पंप ऑफ होने के बाद मान लीजिए यहाँ से पानी नीचे ड-, ऐसे नीचे चला आ रहा है, जैसे पानी नीचे आ रहा होगा वैसे ये एनसी बनेगा, ये एनसी बन गया, यानी कि ये वापस से इसको क्या कर देगा, टच कर देगा। जैसे ही एनसी बनेगा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्यों? क्योंकि होल्डिंग तो ब्रेक हो चुकी थी, यहाँ पर रुक जाएगा, यहाँ पर रुक जाएगा। अब पानी और नीचे खिसकते खिसकते यहाँ पर आया, जैसे ही ख़त्म होने वाला होगा यहाँ पे वापस से ये जो एनओ बना बैठा था ऐसे वैसे एनसी बनेगा, जैसे एनसी बनेगा 24 वोल्ट यहाँ पहुँचाएगा, जैसे ही 24 वोल्ट पहुंचाएगा ये इसको ट्रिगर करेगा, जैसे ही वैसे ही करंट दौड़ के यहाँ पर एक करंट इसको ट्रिगर करेगी, ये एनसी बनेगा और ये क्या हो जाएगा, होल्डिंग ले लेगा। जैसे ही इसकी होल्डिंग ले लेगा वैसे ही पंप क्या होगा, फिर चलने लगेगा। पंप चल रहा है, फिर धीरे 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 पानी बढ़ेगा और पानी बढ़ने के बाद इसको टच करेगा, ये एनओ बनाएगा। तो जैसे ही एनओ बनाएगा वो यहाँ से एनओ हो गया। अब एनओ होने के बाद ऊपर जाते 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 फिर ये उसको टच करेगा, फिर से ये क्या कर देगा, एनओ। और जैसे ही एनओ बना तो इसके अंदर से जो होल्डिंग करंट जा रही थी वो होल्डिंग करंट क्या हो जाएगी, ब्रेक हो जाएगी। और जैसे ही होल्डिंग करंट ब्रेक होगी वैसे ही पंप क्या हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा। अब देखिए दोनों कंडीशन में ऑफ मोड में है, दोनों एनओ हैं, दोनों ये एनओ बने हुए हैं, ठीक है। तो करंट यहाँ पे रुकी हुई है अभी। अब क्या होगा, ऊपर से पानी खाली होना शुरू हो जाएगा। जैसे ही खाली होने लगेगा ये एनसी बनेगा, जैसे ही एनसी बनेगा ये कॉन्टैक्ट चिपकेंगे, जैसे ही चिपकेंगे यहाँ को 24 दौड़ के इसको ट्रिगर करेगा, जैसे ही ट्रिगर करेगा वैसे ही यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके ट्रिगर करने से करंट यहाँ रुक जाएगी, यहाँ रुक जाएगी। अब खाली होते होते और नीचे आया, और नीचे आया, और नीचे, जैसे ही इसके नीचे आया वैसे ये एनसी बनेगा और 24 वोल्ट पहुंचाएगा। यानी जैसे ये नीचे आया वैसे यहाँ की करंट दौड़ के इसको ट्रिगर कर देगी और आर वन ट्रिगर होते ही अपने कॉन्टैक्ट को क्या बना देगा, एनसी बना देगा और करंट फिर दौड़ के यहाँ चली जाएगी और ये होल्डिंग होके चलने लगेगा। यानी अब हमने एक सिस्टम बना दिया कि जब कभी भी पंप चलता रहेगा, चलते चलते ऊपर जाएगा तो ये आपका अपर लेवल सेंसर है जो कि मोटर को क्या करा देगा, ऑफ करा देगा। और ये आपका लोअर लेवल सेंसर है जो कि मोटर को क्या करा देगा, ऑन करा देगा। तो सिंपल सी बात है, आपने ये समझ लिया होगा। आपको समझ आ गई बेटा, अगर समझ में आ गई हो तो जल्दी से लिखो कमेंट सेक्शन में कि भैया हमें समझ में आ गया है न sir, we have got it to this one, we have understand to this one, तो आपको समझ में आ गया हो। चलिए जल्दी से लिखिए, उसके बाद फिर हम ये बताते हैं कि मान लीजिए किसी भी वजह से इसका पानी अगर खाली, भाई देखो प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे, प्रॉब्लम ये है कि ज़रूरी थोड़ी नहीं कि इसका भी पानी, अब इसका पानी मान लो ख़राब हो गया, मतलब ख़त्म हो गया हो तो पानी अगर इसका ख़त्म हो गया तो पंप अगर मान लीजिए इसका खाली होता रहे, फुल होता रहे, इसका पानी, इसमें पानी नहीं है, पंप चलेगा तो पंप क्या हो जी, बिना पानी के चलेगी तो ये बर्न आउट हो जाएगी। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, हमें क्या करना है, इसको और इसको दोनों को क्या करना है, देखना है कि अगर इसमें पानी ना हो तो इसमें चाहे पानी खाली भी हो जाए तो भी नहीं करना है, इसके पानी, इसमें पानी हमारा भरा होना चाहिए तभी ये चले।
Is it? तो इतनी चीज़ों करते हैं। I think कि आपको समझ आएगा, इसको नोट डाउन करें, फिर हम अग-, अगला आपको बताते हैं जल्दी से। You should have to note down this one, note down कर लीजिए बेटा इसको। Okay, note it down. I hope कि आप लोग ने ये नोट डाउन कर लिया होगा। ओके, thank you. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग, आप लोगों को समझ आ गया होगा। देखिए अब हम ये चाहते हैं कि अगर ये टंकी किसी भी वजह से खाली हो जाए, अगर ये टंकी क्या हो, खाली हो जाए, तो ये सिस्टम चलना नहीं चाहिए। तो हम कहेंगे ठीक है, नहीं चलेगा ये सिस्टम। कैसे? अगर हम इस जगह पर, इस जगह पर एक क्या कर दें, एनो टाइप का लगा दें। एनो टाइप मीन्स कि हम यहाँ पर एक रिजर्वायर का सिस्टम इस तरीके से लगाएँ कि एनो टाइप का हो। इसके फ़ायदा क्या होगा, जब पानी खाली हो तो उसको क्या कर दे, वो ब्रेक कर दे, और जब तक पानी भरा रहे तो क्या रहे, एनसी रहे। तो आप क्या कहेंगे, यहाँ पर सर इस तरीके से कर दीजिए कि सिंपली इससे कनेक्ट करा दीजिए, यहाँ पर आप इसे, और यहाँ पर आप क्या करिए, इस जगह पर एक कनेक्ट करा दीजिए इसको, और इसको कनेक्ट करा दीजिए 24 वोल्ट से। तो ये कहाँ जाएगा बेटा, प्लस का 24 वोल्ट से। अब देखिएगा ध्यान से, अब जब पानी इसको फुल किए रहेगा, ध्यान दीजिएगा, अगर इसका पानी फुल रहेगा तभी तो ये इसको चिपकाए रहेगा। देखिएगा ध्यान समझिए बेटा इसको, पे your attention here. जैसे हमने कहा कि यहाँ पर हमने एक एनो टाइप का लगा दिया, अब जब इसमें पानी भर जाएगा तो इसको उठाएगा, जब ये उठाएगा तभी तो ये एनसी रहेगा, यानी जब तक पानी भरा रहेगा, यानी लोअर लेवल पर हमने लगा लिया, तो जब ये पानी भरा रहेगा इसके, इस एक सर्टेन लेवल तक, तभी तो एनसी रहेगा। तो जब ये एनसी रहे तभी आपकी मोटर चलनी चाहिए, अगर एनसी ना हो तो मोटर चलनी नहीं चाहिए। तो आप सिंपल सा एक काम करिए, यहाँ पर आप एक रिजर्वायर के थ्रू इसको लीजिए और ले जाके इसे क्या करेंगे, PLC के एक इनपुट पर इसको अटैच कर दीजिए, और उस PLC के इनपुट पर हम ये एनो टाइप का है तो हम उस इनपुट को कहते हैं S3। क्या कर दिया हमने, S3। तो इसे कह दीजिए आप S3, एनो टाइप है, इसे कह दीजिए S3। तो अब S3 है, सिंपल सा किस तरीके से करेंगे, एनसी बने रहे, यानी कि हम यहाँ पर जब पानी ऊपर जाएगा तभी एनसी बना रहेगा। तो इसे हम लोग क्या कर देंगे बेटा, we should have to write here an NO type of button, so you should have to see that. इसे चलिए थोड़ा सा हम साफ साफ बना देते हैं। I have to draw this one a little bit cleaning.
With the proper glimpse for that one कि हमने यहाँ पर एक क्या लगाया था बेटा, स्टॉप बटन लगा दिया। तो हमने कहा था यहाँ पर एक क्या लग जाएगा, स्टॉप बटन लग जाएगा। यहाँ पर क्या लगाया था हम लोगों ने बेटा, हम लोगों ने एक एनसी टाइप की लिमिट स्विच लगाई थी जिसको एस एट कहा था, इसे आपने एस टू कहा था। अब यहाँ पर हमें क्या लगाना है, एक और लगाना है एनओ टाइप का। तो आप सिंपली यहाँ पर इस तरीके से एनओ टाइप का इसको लगा दीजिए। तो हम कहेंगे स्विच नंबर थ्री that is, ये एनओ टाइप का है लिमिट स्विच, ये एनसी टाइप का है लिमिट स्विच। ये आपका कौन सा है बेटा, this one is also the type of the NC. ये कौन सा है आपका, एनसी टाइप का है लिमिट स्विच, जो कि ये वाला आपका कहाँ लगा है, लोअर लेवल सेंसर की तरह काम कर रहा है, ये अपर लेवल सेंसर की तरह काम कर रहा है, और ये आपका lower level sensor for reservoir two की तरह काम कर रहा है। तो यहाँ पर आप देखिए, अब पूरे सिनेरियो को समझते हैं हम लोग, पूरा समझिएगा। देखिए इस टंकी में भी पानी भरा हुआ है, ध्यान समझिएगा, इस टंकी में पानी भरा है तो ये क्या बना रहेगा इसके साथ, एनसी। जब एनसी बना रहेगा तो सिक करंट जाती रहेगी, यानी अगर पानी भरा हुआ है ये उसको उठाएगा और ये यहाँ चिपका रहेगा ना, तभी तो ये करंट को आगे भेजेगा, तब ये यहाँ पर रहेगी, यहाँ पर रहेगी, यहाँ पर रहेगी। और ये क्या है, जैसे ही ट्रिगर होगा, ये मान लीजिए अभी खाली है और यहाँ पर पानी भरा हुआ है, तो ये क्या होगा, ये तो ये तो अभी खाली है तो सिंपली ट्रिगर कर देगा और यहाँ से ये ट्रिगर करेगा, एनसी बने, ये ये एक्टिव होगा, एनसी बनेगा, यहाँ से होल्डिंग हो जाएगी। होल्डिंग होने के बाद ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ से पानी भर, यहाँ पर पानी भरना शुरू हुआ तो इसको एनओ बनाएगा, तो इसको एनओ बना देने से भी कोई फ़र्क अभी नहीं पड़ने वाला है। क्यों? क्योंकि करंट यहाँ से इसके होल्डिंग करंट यहाँ से होते हुए जा रही है। अब ये वाटर और ऊपर भरते हुए जाएगा, जैसे ऊपर भरते हुए जाएगा ये वापस एनओ बनेगा, जैसे ही एनओ बनेगा यहाँ पर जो करंट जा रही थी वो ट्रिगर करेगी। क्यों? क्योंकि इसका एनओ हो गया, यहाँ पर जाना बंद हो जाएगी करंट। तो जो यहाँ से जा रही थी करंट ये क्या हो जाएगा, ये तो एनओ बन जाएगा, तो इसकी होल्डिंग क्या हो जाएगी बेटा, ब्रेक हो जाएगी। अब मान लीजिए आप मान लीजिए उसमें भी टंकी खाली होती, इसमें भी खाली होती है, जब ये खाली होगी तो ये नीचे गिरेगा, ये क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा, यानी फाइनली ये क्या हो जाएगा, यहाँ से ओपन हो जाएगा। मान लीजिए उसमें पानी पहले भरा हुआ था लेकिन इस रिजर्वायर में पानी नहीं है, तो फाइनली ये चल नहीं पाएगा। अगर इसका पानी ख़त्म हो गया तो जो पानी खाली होने पर या भरने पर भी कतई ये मोटर चलेगी नहीं। क्यों? क्योंकि ये इसका लूप ब्रेक करके रखे हुए है। तो ये तो आपका एक सिनेरियो है किस बात के लिए, water level of the tank to the adjust automatically switching for the on and off with respect to the water level tank of the two. क्यों? क्योंकि ये टैंक अगर खाली होगा तो इस टैंक के खाली हो जाने पर भी पंप नहीं चलनी चाहिए। अगर ये टैंक इस लेवल के ऊपर है तब अगर ये खाली या फिल होती है तो ऑटोमेटिकली पंप को चला के ये फिल कर देगा। That will be the absolutely the concept of the filling of the automatically switching to the level of the tank accordingly to the water Uses for using the ladder logic and the PLC program. तो अब इसे हम PLC के प्रोग्राम में कन्वर्ट कर लेते हैं। Now we have to convert this this logic and this SLD this diagram into the program for the PLC. ध्यान दीजिएगा, PLC के प्रोग्राम में हम लोग इसे कन्वर्ट करते हैं। First of all you should have to pay your attention कि ये आपका क्या है, switch number two. Switch number two कौन सा है, एनसी। ध्यान दीजिएगा, एनसी है, एनसी की तरह यूज करेंगे। क्या लगाएंगे बेटा, there we have to do the buffer. क्या यूज करेंगे, बफर। एनसी बटन को एनसी की तरह यूज करते हैं तो बफर, एनओ को एनओ की तरह यूज करते हैं तो बफर, एनसी को एनओ की तरह यूज करते हैं तो इन्वर्टर, एनओ को एनसी की तरह यूज करते हैं तो इन्वर्टर। तो यहाँ पे कहेंगे क्या बेटा, there will be the switch number two, जिसे हम कहते हैं स्टॉप फॉर मोटर या पंप कह दीजिए, स्टॉप पीबी ऐसे लिखिए, stop push button for pump. ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम थोड़ा सा। जब हमने इसको देखा, इसमें देखा कि भैया ये आपका एस एट है और एन सी टाइप का बिहेवियर है, वहाँ भी एस एट है और एन सी टाइप का बिहेवियर है। That means कि आप इस पैनल में देखें, इस पैनल को देखते हुए ही कंसिडरेशन में जाएंगे तो यहाँ पे कहेंगे आपकी भैया ये भी एस एट है और S eight N C type का है, ये भी हमारा एन सी टाइप है। एन सी को एन सी की तरह यूज़ करेंगे तो क्या लगाएंगे बेटा, बताइए जल्दी से। एन सी को एन सी की तरह यूज़ करेंगे तो what we have to use, buffer. तो एन सी को एन सी की तरह यूज़ करेंगे तो ये हो गया upper level sensor U L S for off reservoir two, या अपर लेवल, हाँ अपर लेवल सेंसर कह देंगे, क्योंकि क्योंकि ये वाला एनसी है ना, तो upper level sensor for reservoir number one. ठीक है, अब आगे बढ़ेंगे हम लोग। ये हमको दिखा, ये एनओ टाइप का है, स्विच नंबर थ्री ये एनओ है, वो भी एनओ है, तो किस क्या लेंगे यहाँ पर, buffer. We have to select here the buffer. ये क्या है आपका लोअर लेवल सेंसर, यहाँ पर इस तरीके से लिखिए lower level sensor of reservoir number one, ये हो गया। रिजर्वायर नंबर टू है तो इसे रिजर्वायर नंबर टू कह देंगे, रिजर्वायर नंबर। आप देखिए यहाँ पर आगे बढ़ेंगे हम लोग, आगे बढ़ेंगे तो हमें एनओ बटन मिला, यानी स्टार्ट बटन है, तो स्टार्ट बटन एनओ है, एनओ की तरह यूज़ करना है पहला, तो क्या यूज़ करेंगे, बफर। तो हमने कह दिया इस switch number one there is, and this one is the switch number eight, this one is the switch number switch number three. और अब आप कहेंगे स्विच नंबर वन है, स्विच नंबर वन पे आप कहेंगे कि ये स्टार्ट बटन है, स्टार्ट फॉर पंप, Start push button for pump. अब ये ले जाएंगे किसके पास, रिजर्वायर यानी पंप के पास। This one is the pump and it is consisting the address of the relay number 1. So we have to see here and the bypass is that one for the switch holding. तो अब आप इसे क्या कहेंगे, होल्डिंग के लिए। तो होल्डिंग के लिए तो एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ कर रहे हैं हम लोग, और ये किसका है, आर वन का, पंप का ही है। अब यहाँ पर आप देखें लोअर लेवल सेंसर है, that is the lower level sensor of the reservoir number 2, ये वाला। तो हम कहेंगे ठीक है, इसको हम क्या करते हैं, यहाँ एनसी है और स्विच नंबर 4 भी एनसी है, तो एनसी एनसी की तरह यूज़ करेंगे। तो क्या करेंगे हम लोग, बफर यूज़ करेंगे। तो switch number 4 that is lower level sensor of reservoir number 2। तो ये आपका PLC का प्रोग्राम क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। चलिए इस लॉजिक को हम लोग प्रोग्राम बना के और टेस्ट कर लेते हैं। How will it work for the switching purpose and, uh, how does it work for the properly, uh, we have to use here. So I'm going to connect the PLC with my PC and it is connected. Now you could see here it's responding, RxTX pins are it's being responded, and now you could see here and, uh, it is it is activated. So previous program is running inside to this one. So I'm going to change the, uh, program which is embedded inside. तो आप लोग देखिए कि इस लॉजिक को हम किस तरीके से अप्लाई करेंगे और प्रोग्राम बनाएंगे। प्रोग्राम बनाने के बाद हम इसे वेरीफाई करते हैं, टेस्ट करते हैं। ओके बेटा, should we proceed? I think कि आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर आ गई हों तो बहुत अच्छी बात है, because is the one of the most complex logic, uh, for the student who study about the PLC programming. और इसमें बहुत सारे लोग, uh, काफ़ी परेशान होते हैं इस प्रोग्राम को लेकर, बट मैंने कोशिश की है कि आपको समझ आ जाए। You should have to see there. And, uh, अब इसे चलिए प्रैक्टिकली करके देखते हैं, तो जो आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा that must have to clear. I think that will be visible to you. Okay, so we have to just upload the program here and, uh, हम इसे क्या करेंगे, uh, you know very well, and, uh, this is the programming of the sophisticated thing for the PLC. Now we have to go to the, uh, now we have to go to the Outseal Studio. Open the Outseal Studio. We will open here, and now Outseal Studio is being on. Wait a minute, it's getting configured for the system of the PLC. Now it's okay, you could see here, and, uh, Now we have to go to the setting and change this one for you know, and we have to select this one, and now you have to select the language for English and select the English. Now we have to just upload the program for that one and select for the better resolution. Okay, there is what? There is a buffer, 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 uh, three buffers are in series, so we should have to go there and select the buffer, and there will be also a buffer. There will be a buffer, three buffers are in series, so there is a fourth buffer is also, but it consists the uh, it consists the branch rung, so we should have to arrange the branch rung. There is the holding contacts, and there is also a new branch rung is here, so we should have to select here a new branch rung. And now I'm going to choose an output for the pump. We have decided. Now we should have to define the address. You could see here, and the address is here, switch number 2, switch number 8, switch number 3. Switch number 2 is here, switch number 8 is uh, here, switch number switch number switch number switch number 3 is here, switch number 3 is here, and switch number 1 is here, switch number 1, and relay number 1 is this one, or relay number that one you should have to see there कि relay number 1 को हम hold कराएंगे, as well as we are to set here the uh, S4 switch number 4 there, and I have doubt is it working the switch number 4 or not uh, in the PLC, so we should have to go and check that one. And now uh, we have to define here, uh, we, we have to define, otherwise we will change the address of that one. तो यहाँ पर हम एक बार चेक कर लेते हैं, फिर नेमिंग कर देंगे। Now we should have to test the program, and there is no mistake in the program. We should have to upload the program inside the controller or the PLC. Now it is uploaded, you could see there, and now we have to go to the online and it is going to. So there is a switch number, switch number 3 must be okay, that must be NC. So there is the switching. Now you could see there, if the switch number 4 you could check, okay, working, it's working. So we have to go. अब देखिएगा, ध्यान से समझिएगा, जो मैं समझाना चाह रहा हूँ आपको वो समझिएगा बेटा। देखिए यहाँ पर अगर जिसको समझ आ गई क्रिस्टल क्लियर उसे समझ आ जाएगा प्रोग्राम। तो चलिए पहले हम एक काम करते हैं, सबसे पहले इसको हम डिफाइन कर देते हैं। तो ये वाला आपका है stop push button for pump. Now you should have to remark this one and you should have to say stop push button for for what, for pump, enter here. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिख दिया स्टार्ट पीबी फॉर पंप। ये क्या है आपका, this one is the upper level sensor of reservoir 2. Remark that upper level sensor for reservoir 2, enter here. Now you could see here, uh, that must be what that was lower level sensor of reservoir 1. तो आप कहिए इसे lower level sensor of reservoir, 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 reservoir number what? Reservoir number is 1, reservoir number 1. So put here, and, uh, now there will be a start button, start PB, it is must have to be a start push button, there will be PB of pump, क्या कह सकते हैं for pump, P U M P there, enter, and now you can see there is a pump, P U M P is there. पूछना है क्या मैं सब जगह अपडेट कर दूं, हम कहेंगे हाँ अपडेट कर दो। आप क्या करेंगे, यहाँ पर ये क्या है, this one is the lower level sensor of reservoir 2, so you should write here lower level sensor of reservoir, reservoir number 2. So we have to select it here. If you want to just remark to better one, and there must have to be the space to getting the better resolution of understand reservoir number 1, reservoir number 2. So you should have to see there, and it's a very sophisticated program. Now you have to pro upload the program inside to the P, uh, you know, and you can see, you, you know, uh, it's a, a PLC for the uploading the program. And now go to the online, you could see there. And अब, अब देखिए इसे वेरीफाई हमें करना है। जैसे यहाँ पर इस कंडीशन में आपका इसमें पानी भरा हुआ है तो ये क्या रहेगा, एनसी रहेगा। कौन एनसी रहेगा, स्विच नंबर 3 आपका एनसी है, तो ये आगे तक पहुंचा रहा है। अब मान लीजिए किसी ने स्टार्ट कर दिया, जैसे ही स्विच नंबर 1 प्रेस किया, देखिए पंप चलने लगेगा। अब पंप चला, पंप भरते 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 उधर पहुंचा, कहाँ पर, स्विच नंबर कहाँ पर पहुंचेगा बेटा, ये आपका लोअर लेवल सेंसर है। तो कौन सा lower level sensor of reservoir number, uh, 2, reservoir number 2 का जो लोअर लेवल सेंसर है वो एक्टिव होगा, ठीक है। कौन, जैसे आपका ये, अ, reserve, lower level sensor of reservoir number 2 है, और, अ, इसको हम क्या कहेंगे, स्विच नंबर 4 को हमने एक्टिव करा दिया। तो इससे क्या फ़र्क पड़ता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब ये भरते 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 और ऊपर गया, जैसे ही ऊपर पहुंचेगा वैसे ही कौन हो जाएगा, सिंपल सा एनसी बटन जो, जो दूसरा वाला रिजर्व ऊपर अपर लेवल सेंसर है, जैसे ही अपर लेवल सेंसर जिसे हमने क्या कह रखा है, upper level sensor of reservoir number 2 यानी एस एट, जैसे ही एट एस एक्टिवेट होगा वैसे ही क्या हो जाएगा, पंप ऑफ हो जाएगा। अब पंप ऑफ है, अब देखिएगा पंप ऑफ है और जैसे ही पंप ऑफ होने के बाद अब वहाँ से वो खाली होना शुरू होगा और ये भर भी जाएगा, आपका मोटर ऑन नहीं होगी अभी। अब जैसे ही नीचे वाले से नीचे आएगा वैसे ये ट्रिगर कर देगा and the motor will be on. जैसे ही मोटर ऑन हो जाएगी मोटर ऑन ही रहेगी। अब पानी फिर से भरता भरता ऊपर जाएगा। स्विच नंबर एट जैसे ही प्रेस करेंगे आप मोटर क्या हो जा रही है, ऑफ हो जा रही है। फिर वो खाली होते चला आएगा, यहाँ से खाली होते आया और जैसे ही आपने देखा कि कोई मोटर ऑन नहीं है, लेकिन जैसे ही नीचे वाले से खाली हुआ यानी स्विच नंबर फोर से जैसे ही खाली होगा वो वापस से एनसी बनेगा और मोटर को क्या चला देगा, ऑन कर देगा। तो देखिए ऑटोमेटिकली ऑन ऑफ हो रही है ये। ओके फाइन। अब मान लीजिए रिजर्वायर इसमें स्विच नंबर थ्री जो हमने कह रखा है इसमें नहीं है, अब यहाँ पे नहीं होगा तो कोई चाह के भी मोटर अगर स्विच नंबर वन को कितना भी प्रेस करे, अगर ये वाला रिजर्वायर में पानी नहीं है तो कोई चाह के कितना भी बटन को पुश करे it could not be on, चाहे जितना जो करना चाहे ऑन नहीं कर सकता इसे। अगर मान लीजिए सपोज़ कि किसी भी वजह से आपने क्या किया, इसको ऑन किया और रिजर्वायर का जो, जो भी है स्विच नंबर थ्री इसमें पानी है, यानी इसमें पानी है और स्विच नंबर थ्री पानी है, पानी है और ये क्या करेगा, क्लिक करेंगे और चलने लगा। मान लीजिए किसी भी वजह से आपको भरने के बाद ऑटोमेटिकली ऑफ करना है, स्विच नंबर टू को प्रेस करिए ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा, स्विच नंबर वन को प्रेस करिए ऑन हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा अगर पानी नहीं है रिजर्वायर नंबर टू में तो ये आप कितना भी स्विच नंबर वन को ऑन करिए, कितना भी लोअर लेवल सेंसर को स्विच करवाइए, अपर लेवल सेंसर को स्विच करवाइए, ये कतई ऑन होने वाला नहीं है अनटिल द कंडीशन इस इस रिजर्वायर में पानी होना चाहिए। जब इसमें पानी होगा तो ये एनसी बना रहेगा, एनसी बना रहेगा तभी आप इसे ऑन कर सकते हैं, तभी इसे आप ऑफ कर सकते हैं, सारी चीज़ें होंगी। और यहाँ पर ऑन करने के बाद पानी फिल होता चला जा रहा है, स्विच नंबर फोर इज एक्टिवेटेड, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, दैट्स नॉट अ बीइंग। और जैसे ही ऊपर पहुंचेगा स्विच नंबर एट पे ऑफ कर देगा, फिर खाली होते हुए चला आएगा, कोई फ़र्क नहीं। जैसे ही नीचे वाले को खाली करेगा ट्रिगर कर देगा और ये एक्टिव हो जाएगा। तो सिंपल सा आपको आई होप कि ये समझ आ गई होंगी चीज़ें। ये it is the concept of the maintaining the level of the tank as well of the upper level sensor, lower level sensor and with the reservoir of this one. तो इसका कॉन्सेप्ट आई होप कि आपको समझ आया होगा बेटा। Uh, you have to study to this one properly and you will be able to understand which kind of parameter and logic we required. तो देखिए ये सिंपल सा गेम है बेटा जिसमें आपको लॉजिक लगाना होता है। Okay, did you understand to this one? कोई कंफ्यूजन हो तो पूछ सकते हैं आप, कमेंट सेक्शन में आस्क करिए। Any confusion if you have, if you have any confusion just ask to me in the comment section बेटा, I will answer to this one.
Did you? No? Okay, should we proceed? I hope कि हमें आगे बढ़ना चाहिए। I hope you should have to see there. तो अब क्या करेंगे हम लोग, इसे सिंपली एक सिक्योरिटी सिस्टम पढ़ते हैं, होम सिक्योरिटी सिस्टम। चलिए ये वाला मज़ेदार है, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, आपको मज़ा आएगी इसमें, ठीक है। तो चलिए we should have to go there and learn the interesting thing topic there. तो चलिए, ओके, समझ आ गई बेटा ये आप लोगों को? Should I rub this? I hope इसे रब कर देते हैं हम और आप इसे समझने की कोशिश करें। Pay your attention here to for to try to understand. Rub कर दें हम इसे, ओके, हम इसे रब कर दे रहे हैं फाइनली। ओके, तो चलिए हम पढ़ते हैं a room security system with alarm and control room control room monitoring for on off system. Control room monitoring ना कह के हमको कहिए इसे control room activation and deactivation system. Okay, is this. तो चलिए इस सिस्टम को पढ़ते हैं कि एक रूम की सिक्योरिटी की बात करते हैं कि मान लीजिए एक रूम आप हाईटेक सिक्योर करना चाहते हैं तो how could you make this one room hitech secure. तो देखिए उसके लिए क्या लॉजिक लगाएंगे, क्या चीज़ें होंगी, you should have to attend here. मान लीजिए दो चीज़ें हैं, यहाँ पर एक विंडो है, suppose it's a window, okay, Window is here. अब यहाँ पर एक मोशन सेंसर हमने अटैच कर दिया। मान लीजिए हमने यहाँ पर एक मोशन सेंसर, जिसे पीआईआर कह सकते हैं, पैसिव इंफ्रारेड, क्या कहेंगे, पैसिव इंफ्रारेड सेंसर। आप अच्छी तरीके से जानते हैं बेटा, ये सारी चीज़ें हम पहले बता चुके हैं, सेंसर के बारे में एक ब्रीफ डिस्कशन दे चुके हैं। तो हमने कहा this one is the PIR passive infrared sensor. अब ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए यहाँ पर आपकी एक लगी हुई है PLC, क्या लगी हुई है, PLC। अभी हम देखिए बेटा मॉडल वगैरह का नाम इसलिए नहीं लिखते हैं कि भाई Allen Bradley, Mitsubishi, Delta, Omron, Select, फटेक, विकॉन, इन सारी चीज़ों के बारे में अभी नहीं कह रहे हैं। क्यों? क्योंकि अभी हम किसी भी मॉडल को आपके बारे में आपको नहीं बताया है। अभी हम जब वायरिंग सिस्टम और ये सारी चीज़ें जब डिस्क्राइब करेंगे तब आपको ये चीज़ें डिस्क्राइब होने में पता चल जाएंगी क्या करना है। तो देखिएगा ध्यान से आप लोग देखिएगा, there will be the system. तो सिक्योरिटी सिस्टम हमने इस रूम को करा। अब देखिए जैसे यहाँ पर है कंट्रोल रूम, ठीक है, there is a control room. मान लीजिए ये है आपका कंट्रोल रूम, मान लीजिए कंट्रोल रूम है। तो कंट्रोल रूम में एक लगी हुई है बटन आपकी यहाँ पर एनओ टाइप की, और एक बटन इन्होंने लगा रखा है अपने सिस्टम में एनसी टाइप की। तो इसे कहते हैं अलार्म एक्टिवेट, अलार्म एक्टिवेट, और ये है आपका alarm deactivate, PB push button, और ये होगा पीबी पुश बटन। तो इन दोनों को भी इन्होंने क्या कर रखा है बेटा, शॉर्ट, इन दोनों को इन्होंने शॉर्ट किया, ध्यान समझिएगा, इन दोनों को इन्होंने क्या किया, शॉर्ट किया। यहाँ से भी इन्होंने क्या किया, एक सिक्योरिटी सिस्टम को इसमें सप्लाई दे दी, और यहाँ से इन्होंने क्या कर दिया, ग्राउंड दे दिया, यानी कि ये 24 वोल्ट दे दिया, और यहाँ पर 0 वोल्ट, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस से सेंसर काम करता है। और इन्होंने क्या किया, इस, इस चीज़ को, इस चीज़ को ऐसे समझिए, ऐसे समझिए, इन्होंने क्या किया, इस चीज़ को लाए और ये दोनों को शॉर्ट कर दिया इन्होंने। अब यहाँ पर करंट और यहाँ पर करंट कंटिन्यूस पास होकर रुकी हुई है, सारी चीज़ें हैं, ठीक है। अब इन्होंने क्या किया, इस आउटपुट को यूज़ किया, इस आउटपुट को यूज़ किया और इस आउटपुट को यूज़ किया, किसके लिए, PLC के लिए। तो चलिए इन्होंने कहा कि हम PLC का एक पोर्ट, दूसरा पोर्ट, तीसरा पोर्ट इसको यूज़ करेंगे। तो हमने कहा ठीक है, अब इस पोर्ट को इन्होंने इसके लिए यूज़ कर लिया। ध्यान समझिएगा, पे your attention please बेटा, आप लोग समझिएगा, ये बहुत इंटरेस्टिंग प्रोग्राम है। और इन्होंने कहा कि इस वाले को हमने यूज़ कर लिया इस जगह पर एक और पोर्ट के लिए। कहा ठीक है भाई, अब इस चीज़ को यूज़ कर लिया इन्होंने, दूसरे वाले को इन्होंने ऐसे यूज़ कर लिया फॉर this one, और हमने कहा ये वाला है आपका पीआईआर सेंसर का, है ना, और ये वाला है आपका स्टार्ट बटन, ये वाला है स्टार्ट का, और ये वाला है स्टॉप का, यानी कि एक्टिवेट डीएक्टिवेट। तो ये डीएक्टिवेट है, डी एक्टिवेट, और यहाँ पर क्या है, एक्टिवेट है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने क्या किया, विंडो में, तो विंडो को भी आपने क्या किया, एक 24 वोल्ट से इससे कंटिन्यूअस एक पास करा दिया आपने वायर, और पास करा के आप क्या करेंगे, इस PLC के इनपुट पे ले गए। तो आपने कहा कि ये हो गया आपका इनपुट नंबर, यहाँ ध्यान दीजिएगा बेटा, आपने कहा ये वाला है हमारा इनपुट नंबर वन, और ये वाला आपका दूसरा वाला जो है ये है इनपुट नंबर थ्री, और ये वाला क्या है इनपुट नंबर फोर, और ये वाला आपका क्या है इनपुट नंबर, ये कह दीजिए input number two, input number four, switch number. तो अब हम कहेंगे ठीक है भाई, तो ये बेसिक सी चीज़ें हमने बना ली। अब एक अलार्म सिस्टम भी जनरेट करेंगे। तो आपने कहा PLC से एक हम क्या लेंगे, सप्लाई ले लेंगे, जो कि 24 वोल्ट का आपका हूटर लगा दिया। आपने क्या यूज़ कर लिया यहाँ पर, एक हूटर। तो आपने कहा कि there is the hooter, तो आपने हूटर लगा दिया जिसको अलार्म की तरह बजेगा, ठीक है। और दूसरे वाले को आपने निगेटिव सप्लाई दे दी, निगेटिव। तो यहाँ से 24 वोल्ट डेवलप होगा, ये हूटर बजने लगेगा। तो देखिएगा आप ध्यान से, तो हमने कहा ये एनसी टाइप है, किस टाइप का है, एनसी। और ये क्या है आपका, this one is the NO type, और ये क्या है आपका एनओ टाइप, और ये क्या है आपका एनसी टाइप। तो और इस तरीके से, तो देखिएगा ध्यान समझिए, अगर कोई बंदा इस रूम की विंडो को कट करता है तो जब कट करेगा तो ये वायर कहीं ना कहीं से कट होगा, जैसे ही कट हो अलार्म बजने लगे, एक चीज़। दूसरा है, अगर कोई बंदा दरवाज़ा तोड़ के घुसता है या कुछ भी करता है या कुछ चीज़ अंदर ऑब्जेक्ट कोई मूवमेंट होती है तो ये पैसिव इंफ्रारेड सेंसर आपका रीड करेगा और ये सेंसर फ़ौरन स्विच कर देगा और हूटर बजने लगेगा। और ये दो बटन जो हैं ये कंट्रोल रूम में लगी हैं, ये आपका अलार्म को एक्टिवेट कराने के लिए और डीएक्टिवेट कराने के लिए है। तो चलिए हम यहाँ पर वेरिएबल लिख देते हैं। तो यहाँ पर आपका स्विच नंबर वन जो है, स्विच नंबर वन यूज़ कर रहे हैं हम, एनओ टाइप का है और ये पीआईआर सेंसर है जो कि motion, it it read the motion, क्या करेगा, read the motion of object, किसी भी ऑब्जेक्ट के मोशन को रीड करेगा। यहाँ पर आपका स्विच नंबर टू है, that is switch number, switch number one, there is, there is, there is switch number two, switch number two ये वाला है, ये आपका स्टॉप करेगा, ये स्विच नंबर टू है, स्विच नंबर थ्री है। तो स्विच नंबर टू है आपका एनसी टाइप और ये क्या है, deactivate, deactivate alarm system, from control room, from control room, ये कंट्रोल रूम से ही ऑफ हो सकता है। अब हमारा यहाँ पर स्विच नंबर थ्री है जो कि एनओ बिहेवियर वाला है और ये है आपका activate alarm system from control room. तो ये हो गया बात। अब बात आती है कि भाई आपका विंडो है, विंडो भी कोई कट कर दे तो क्या होगा, तो स्विच नंबर फोर, तो एक दो वन टू थ्री फोर, चार ही वेरिएबल हैं, तो आप कहेंगे स्विच नंबर फोर आपका एनसी टाइप का है। आप कहेंगे एनसी टाइप है तो क्या करेंगे, सिंपल सी बात है, ये होगा आपका विंडो, इसे कहेंगे window, window continuity, continuity, continuity for, continuity for कह सकते हैं PLC, P continuity for PLC input, यानी कि ये PLC के इनपुट को कंटिन्यूटी प्रोवाइड कराएगा। अगर किसी ने विंडो को कट किया तो इनमें से कोई भी वायर अगर कहीं से भी कट हुई, डिसकंटिन्यूअस होगा, करंट जाना बंद हो जाएगी और अलार्म जनरेट जनरेट हो जाना चाहिए। ये हम एक सिस्टम बना रहे हैं। आउटपुट आपका कौन सा है, हूटर, तो आप कहेंगे रिले नंबर हम फाइव को एज एन हूटर यूज़ कर रहे हैं, हूटर, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया। तो ये हमने वेरिएबल डिफाइन कर दिए। अब देखिएगा ध्यान से समझिएगा, इसकी एल्गोरिथम बना लीजिए आप। एल्गोरिथम बनाने का कॉन्सेप्ट ये है कि आप यहाँ पर जितने भी इनपुट हैं उसको यूज़ कर लीजिए, जितने आउटपुट हैं उसको भी यूज़ कर लीजिए। तो इसमें एल्गोरिथम नहीं यूज़ करके सिंपली भी करना हो ना तो भी हो जाएगा, लेकिन you should have to use the algorithm. But अभी हम इस तरीके से बना देते हैं, सिंपल सा समझिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर हमने एक रंग ले लिया, पर्टिकुलर रंग हमने ले ली। अब हम कहेंगे कि भाई एनसी है आपका, देखिएगा ध्यान से, एनसी एक्टिवेट करना है सिस्टम को, आप कहेंगे ठीक है, एक हम ले लेंगे स्टॉप बटन, ध्यान समझिएगा बेटा, यहाँ पर this one is the stop button, stop button, stop यानी कि deactivating alarm system, deactivating alarm system हमने कह दिया। फिर एक एक्टिवेट करवाएंगे तो आपको क्या चाहिए होगा, एक आपको चाहिए होगा एनओ टाइप, यानी कि ये तो एनसी टाइप का है, आपको चाहिए होगा स्टार्ट, वो भी किसके लिए, एनओ, यानी एक्टिवेटिंग अलार्म सिस्टम स्विच है। ये जाएगा आपके किसके पास, बाइनरी बिट के पास। बाइनरी बिट का कॉन्सेप्ट क्या होता है ये हमने प्रीवियस प्रोग्राम्स में बताए हैं आपको। Please go there and study and understand what the binary bit. हम यहाँ पर बता देते हैं आपको, बाइनरी बिट एक तरीके का लॉजिकल बिट होती है जो कि वर्चुअली PLC के अंदर किसी भी आउटपुट को बिना ऑक्यूपाई किए हुए इंटरनली लॉजिक को कंप्लीट कराने के लिए आउटपुट की तरह काम करती है। मतलब जैसे आप एक वर्चुअल बिट अंदर लेंगे और लॉजिक को पूरा करने के लिए उसे यूज़ करें, लेकिन वो किसी भी आउटपुट को, आप PLC के आउटपुट को किसी को भी ना तो वो ऑक्यूपाई करेगी, ना ही वो उसको बिजी करेगी। तो सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर इन्होंने कहा कि अच्छा आप एक बार बटन प्रेस कर दें तो एक्टिवेट हो जाना चाहिए। हम कहेंगे अच्छा एक्टिवेट करा देते हैं तो होल्डिंग करा देंगे, तो होल्डिंग कराएंगे तो हम किससे, बी वन से करा देंगे। तो यहाँ पर ये क्या है, लॉजिक बिट, इसे कह दीजिए it's a logic bit. और ये क्या है आपका लॉजिक बिट, क्यों, क्योंकि यही तो एक्टिवेट कराएगी डीएक्टिवेट कराएगी, तो ये भी लॉजिक बिट हो जाएगी। सिंपल सी बात है उसकी होल्डिंग। अब यहाँ पर लॉजिक बिट का बफर डाल दीजिए, तो लॉजिक बिट का यहाँ पर बफर डाल दिया, बटन को पुश करेंगे एनसी बनेगा, होल्डिंग ले लेगा, एनसी बन के पावर आगे बढ़ाएगा। अब हम कहेंगे देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अब ये दिन दोनों बटनों का काम खत्म हो गया, ये तो एक्टिवेट और पुश कर देंगे डीएक्टिवेट, तो ये कंट्रोल रूम से एक्टिवेट और डीएक्टिवेट करा ले। लेकिन अगर मान लीजिए मोशन सेंसर हुआ, मोशन हुआ तो क्या होना चाहिए, देखिए अगर मोशन हुआ तो यहाँ पर अलार्म होना चाहिए। तो एक एनओ टाइप का है तो एनओ को एनओ की तरह ले रहे हैं, तो स्विच नंबर यहाँ पर लिख देते हैं कौन सी स्विच है। तो ये वाली कौन सी आपकी है, डीएक्टिवेटिंग स्विच, डीएक्टिवेटिंग है स्विच नंबर टू, इसे कह दीजिए स्विच नंबर टू। ये कौन सी स्विच नंबर, स्विच नंबर थ्री, तो ये कौन सी है आपका स्विच नंबर वन। तो आपने कह दिया it is the motion sensor, क्या कहेंगे मोशन सेंसर, यानी पी आई आर लिख देते हैं। You have to understand that one, passive infrared sensor motion he read करता है। तो यहाँ पर ये ट्रिगर किसको करेगा, अगर मोशन हुआ, एनसी बना, पावर आगे गई, तो किसको एक्टिवेट करेगा, हूटर को। तो हूटर कौन है, हूटर क्या कर रहा है, हूटर कह रहा है कि भैया हमको रिले नंबर वन कहा गया है, तो कह रहा है हमरो है वो है रिले नंबर वन। हम कहेंगे ठीक है भैया तुम रिले नंबर वन हो तो लो रिले नंबर वन। तो इसे कह दिया हमने it is the hooter, तो हूटर है ये। अब ये हूटर हमारा इस तरीके से काम कर रहा है, तो सिंपली आप क्या करेंगे, हूटर को एक बार अगर हूटर बच जाए तो जब तक डीएक्टिवेट ना किया जाए तब तक ही चलता रहे। तो हम कहेंगे हूटर को भी होल्ड करा दो, क्यों, क्योंकि मान लीजिए मोशन हट गया तो यहाँ पावर जाना बंद हो जाएगी, तो हूटर को भी क्या करा दोगे, होल्ड करा दो। तो हूटर भी होल्ड हो जाए, हूटर भी बचता रहे, तो हमने हूटर को होल्ड करा दिया, ठीक है। यहाँ पर अब देखिएगा एक चीज़ और है, अगर ये कट हो जाए तो भी अलार्म बज जाना चाहिए। तो ये एनसी टाइप की है और हमने जो बटन चूज़ की है वो भी एनसी है, तो एनसी को एनसी की तरह यूज़ कर रहे हो बफर, तो इसमें कंटिन्यूअस जाती रहे। लेकिन, लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जब ये कट हो तब वहाँ पर अलार्म बजना चाहिए, यानी जब कट हो तो इनपुट जाना बंद हो, यानी कि हम सिग्नल को यहाँ पर क्या लगा देंगे, यहाँ पर लगा देंगे इन्वर्टर। किसका इन्वर्टर, इन्वर्टर लगाएंगे आप स्विच नंबर फोर का इन्वर्टर, जो कि आप window continuity for the PLC की तरह है, तो विंडो कंटिन्यूटी की तरह यूज़ करेंगे। तो ये एक आपका छोटा सा प्रोग्राम है जिसको आप इस सिक्योरिटी के सिस्टम के लिए ऑक्यूपाई कर रहे हैं। I think इस, इस सिस्टम को हम PLC के प्रोग्राम में कन्वर्ट करके दिखाते हैं आपको किस तरीके से होगा। तो सिंपली आप इसे मैं रब कर दूं, should I rub this one? I hope कि आप लोगों ने ये नोट कर लिया होगा। I have to rub this one और आप देखें कि इसे किस तरीके से हम लोग यूज़ करेंगे और प्रोग्राम कैसे बनाएंगे। पे your attention here. अब हम यहाँ पर क्या करेंगे बेटा, ये आपका एनसी है, वहाँ भी एनसी, एनसी, एनसी की तरह यूज़ करेंगे। यहाँ पर हो जाएगा बफर और कहेंगे स्विच नंबर टू, जिसे हमने कह दिया Deactivating of alarm system, deactivating alarm system आगे जाएगा। अब आपको एनओ मिलेगा तो बफर को यूज़ करोगे। Switch number one that is, इसे हम कहेंगे activating alarm system, activating alarm system है ए ए एस, है ना। और उसके बाद आप कहेंगे ये आपका आउटपुट होगा, तो हमने कहा ठीक है, ये हो जाएगा आपका बाइनरी बी वन, जो कि किसकी तरह काम करेगा, लॉजिक बिट की तरह काम करेगा। तो हम कहेंगे logic bit is that is, और ये लॉजिक बिट को हम लोग होल्ड करा देंगे, तो हम कह देंगे यहाँ पर बी वन लॉजिक बिट हो गया, सिंपल सा। अब देखेगा यहाँ पर दूसरा लॉजिक बिट का बाइनरी ले लेंगे, तो हमने लॉजिक बिट का यहाँ पर बफर लिया और बाइनरी नंबर वन यानी एन सी बनेगा तो आगे पावर बढ़ाएगा। अब देखेगा यहाँ पर क्या है, स्विच नंबर वन और यह पी I N O है, तो स्विच नंबर वन को बफर की तरह लेंगे एन ओ की तरह। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग बेटा, this one is switch number one को हमने ले लिया, पी I R sensor है ये, और स्विच नंबर वन that is. अब यहाँ पर स्विच नंबर वन किसको ट्रिगर कराएगा, रिले नंबर वन को, जो कि किसकी तरह काम कर रहा है बेटा, हूटर की तरह काम कर रहा है। यहाँ पर आप क्या लगा देंगे, बफर लगा देंगे for which one, holding of this one. और उसके बाद यहाँ पर विंडो सेंसर के लिए आप इन्वर्टर लगाएंगे, क्योंकि कटने पर बजना चाहिए। तो स्विच नंबर फोर के लिए यहाँ पर विंडो अलार्म सिस्टम की तरफ बात करेंगे, तो यहाँ पर होगा विंडो अलार्म सिस्टम। तो यहाँ पर यह हो जाएगा विंडो कंटिन्यूटी कह दीजिए, ये विंडो कंटिन्यूटी कह दीजिए, विंडो कंटिन्यूटी। तो ये इसका प्रोग्राम हो गया। So we should have to draw the program and check the logic. तो चलिए हम लोग जल्दी से प्रोग्राम को बनाते हैं और लॉजिक को चेक करते हैं। Should I test this one for our system. और आप देखें यहाँ पर, I hope कि आपको समझ आ गई होगी बेटा। We have to just check this one, the check check to the program और आपको सिस्टम। चलिए हम लोग आउटसील स्टूडियो ओपन करते हैं। तो आप देखें यहाँ पर आउट स्टूडियो ओपन है। तो प्रीवियस प्रोग्राम को हम कर देते हैं डिलीट। डिलीट करने के बाद एक नया रंग बनाते हैं। नया रंग बनाने के बाद आप ध्यान से देखिएगा यहाँ पर एक क्या है, बफर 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 आउटपुट। तो आप क्या करिए, यहाँ पर जाइए सेक्शन में, आप एक बफर ले लीजिए, एक ब्रांच रंग ले लीजिए, उसके बाद इसको एक बफर दे दीजिए। You should add a buffer, there will master to the buffer and that is going to the output. Output यहाँ पे जाएगा। अब क्या करेंगे, सिंपल सी बात है, एक और रंग ले लेंगे, यहाँ पर भी एक बफर ले लेंगे। पहले प्रोग्राम बना लेते हैं, उसके बाद एड्रेस डिफाइन कर देंगे। फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, we should add the buffer, buffer and inverter. We require the branches here, one branch, oh sorry, we require the branches here, one branch as well as we require the second branch. दो ब्रांचेस हमें चाहिए और यहाँ पर आपको आउटपुट चाहिए। यहाँ पर आप कहेंगे we require the buffer as well as here we require the buffer as well as here we have to inverter. तो चेंज कर दीजिए, इन्वर्टर बना दीजिए। तो ये पूरा का पूरा प्रोग्राम उसी सिनेरियो में आपका रेडी हो गया। अब हम इसको डिफाइन कर देते हैं, इसके किसको बेटा, एड्रेस को। Now we should have to define the address. Pick data में जाएं आप, switch number that is what, switch number 2, switch number 1, that is a switch number 1, there is switch number 2 it is, and it is the बाइनरी, यहाँ पर बाइनरी बिट को लें, binary number one, binary must be hold, तो बाइनरी को आप होल्ड भी करा दीजिए। अब क्या करेंगे, बाइनरी को यहाँ पर एक्टिवेट भी कराना है तो यहाँ पर बाइनरी को एक्टिवेट करा दीजिए। अब आप देखें यहाँ पी आई आर सेंसर के लिए आपने switch number, switch number, this switch number what, switch number three that is and switch number one that is. तो आप यहाँ पर कह दीजिए स्विच नंबर थ्री यहाँ पर है, switch number three that is, switch number three आप इसको सॉरी स्विच नंबर थ्री आप में आए, स्विच नंबर थ्री आप यहाँ से ले लें और इसे कहेंगे ठीक है ये स्विच नंबर थ्री हो गया हमारा, वो स्विच नंबर वन लिख दिया था हमने, यहाँ पर थ्री कर लीजिएगा। और यह हो गया आपका आर वन, तो आर वन मतलब कि आउटपुट है आपका, रिले नंबर वन यहाँ पर जाएगा और रिले को आप होल्डिंग करा दोगे। अब ये स्विच नंबर फोर पर है, now should go to the switch number four और अब हम इन सबको डिफाइन कर देते हैं। जैसे यहाँ पर इसका हमने नाम क्या रखा है बेटा, जल्दी जल्दी बताइएगा आप लोग, what the name of this one. हमने कहा ये है डीएक्टिवेटिंग सिस्टम, तो आप कह दीजिएगा deactivate alarm system, enter कर दीजिए। तो इसने कह दिया deactivate alarm system. Is it बेटा, इज इट, इज इट? तो आप कहें डीएक्टिवेट अलार्म सिस्टम हो गया। ये क्या है आपका एक्टिवेट अलार्म सिस्टम, तो आप कहिए activate, activate alarm system, enter कर दीजिए। अब यहाँ पर आप कहेंगे इट्स नॉट प्रीटी गुड, तो आप कहिए एक्टिवेट अलार्म सिस्टम, एंटर कर दीजिए। ये क्या है आपका लॉजिक, आप कहेंगे logic bit, yes this logic bit. अब यहाँ पर क्या कहेंगे आप, पी आई आर, क्या है ये, आप कहिए this one is the P I R sensor, sensor, enter. अब यहाँ पर आप कहेंगे this one is the hooter, क्या है बेटा ये, इट इज़ हूटर, तो आप कहिए H double O T E R hooter. अब यहाँ पर हूटर जहाँ जहाँ पड़ा होगा वहाँ पर हूटर अपडेट कर देगा। ये क्या है, विंडो सेंसर, तो लिख दीजिए window sensor, window sensor. Okay, finally we have to upload the program, test the first test, no mistake there is, we have to upload the program. After uploading the program, it's getting the upload, and after the uploading we have to go to the online, there is no mistake, so uploaded the succeeded. आप ऑनलाइन जाएं, अब ऑनलाइन जाने के बाद आप देखिएगा हम अलार्म सिस्टम को पहले एक्टिवेट करके छोड़ देंगे। तो हमने जैसे ही स्विच नंबर वन यानी अलार्म सिस्टम एक्टिवेशन की को जैसे हमने प्रेस किया, देखिए यहाँ पर हमारा सिस्टम क्या हो गया, alarm. There is there is a problem, we should have to take in here and buffer, क्योंकि एन सी यूज़ कर रहे थे। यहाँ पर आप लोग चेंज कर लीजिएगा, we must have to use that N C तो इसे चेंज कर दीजिए, एनसी करके हम लोग अपलोड कर देंगे प्रोग्राम को। देखिएगा ध्यान से, we should have to change the program and upload here. और आप जैसे ही करेंगे सिंपली ये हो जाएगा। अब हमको क्या करना है, सिस्टम को एक्टिवेट करना है। तो जैसे हमने स्विच नंबर वन को सिस्टम को क्या किया, एक्टिवेट करने के लिए प्रेस किया, अब देखिए सिस्टम एक्टिवेट हो गया। अगर यहाँ पर मोशन सेंसर आया, कौन, स्विच नंबर जो आपका थ्री है, अगर उसमें मोशन हुआ, यानी कि अगर मोशन हुआ स्विच नंबर थ्री पर कोई भी इनपुट आया तो ये क्या कर देगा, simply that will perform. And you could see here हमने एक्टिवेट कर दिया, एक्टिवेट करके छोड़ दिया। और जैसे ही आपने स्विच नंबर थ्री को प्रेस किया, देखिए अलार्म एक्टिवेट हो गया, रिले नंबर वन हमारी एक्टिवेट हो गई। अब अलार्म एक्टिवेट रहेगा, कंटिन्यूअस रहेगा, ठीक है। अब क्या है, अगर कोई स्विच नंबर फिर मोशन कुछ भी कहाँ से बंद होगा, अब इसको सिर्फ और सिर्फ बंद करने के लिए रूम कंट्रोल रूम का जो स्विच नंबर टू है उसी को प्रेस करके ऑफ किया जा सकता है, ठीक है। अगर आपने एक बार सिस्टम एक्टिवेट कर दिया, सिस्टम एक्टिवेटेड है, अब कोई भी मोशन हुआ, यानी sensor PIR sensor motion जो हमारा है उसने सेंस किया तो फ़ौरन क्या कर देगा, अलार्म को एक्टिवेट कर देगा। और अलार्म एक्टिवेशन मोड में है अगर किसी, तो फ़ौरन से वो दौड़ के आएंगे और सिस्टम को, अब सिस्टम को देखेंगे, अगर सब कुछ नॉर्मल है तो ठीक है, डीएक्टिवेट कर देंगे, वरना वो अपना कार्रवाई करेंगे, सिंपल सा। दूसरा क्या है, मान लीजिए अब कोई बंदा है, सिस्टम आपने डीएक्टिवेट करके रखा हुआ है, अब कोई बंदा खिड़की काट दे, तो जैसे ही यहाँ पर स्विच नंबर फोर देख रहे हैं खिड़की उसने काटी तो एनसी था वो क्या बन जाएगा, what will be the happen here. And आप देखें स्विच नंबर वन को जैसे हमने प्रेस किया और आपने एक्टिवेट कर दिया, स्विच नंबर स्विच नंबर थ्री, मतलब जैसे मान लीजिए किसी ने जैसे ही क्या करा उसको काटा, switch number four we have selected. और तो थोड़ा सा ये देखें आप, we should have to taken here a little bit. आप देखें थोड़ा सा प्रोग्राम में चेंज करेंगे, हम यहाँ पर इन्वर्टर ही लेंगे। We should have to taken an inverter, but we have to choose here first the switch number eight, क्योंकि स्विच नंबर फोर पे थोड़ा सा प्रॉब्लम है, वो पुश होने के बाद स्टक कर जा रही है I think. तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, Uh, we have to go to the instruction, instruction mode and switch number eight we have to take in, and uh, switch number eight अगर आप इसको सेलेक्ट करेंगे here और select switch number eight select करने के बाद आप इसे इन्वर्टर ही लें तो ज़्यादा बेहतर है। और इन्वर्टर ले लिया हमने, that is fine, absolutely upload the program. कोई प्रोग्राम वोग्राम में चेंज नहीं करना है, सिंपली आप इसे ले लीजिए और क्या करेंगे, ऑनलाइन आ जाइए। अब देखिएगा ध्यान से, जैसे ही आपने सिस्टम को एक्टिवेट कर दिया, सिस्टम एक्टिवेट हो गया। अगर मोशन होता है, इस there is the motion, अब आपने एक्टिवेट किया, एक्टिवेट करने के बाद अगर किसी भी तरीके का मोशन होता है तो अलार्म क्या हो जाएगा, आपका जनरेट हो जाएगा। और कौन ऑफ करा पाएगा, उसे डीएक्टिवेशन सिस्टम ही एक्टिव कर पाएंगे। अब मान लीजिए आपने इसको क्या कर दिया, फिर से एक्टिवेट कर दिया, और अगर यहाँ पर किसी ने खिड़की काटी और स्विच नंबर एट एनओ बना तो अलार्म को एक्टिवेट कर देगा, और किसी ने अगर वापस खिड़की जोड़ भी दी तो भी अलार्म बजता रहेगा, क्योंकि खिड़की कटी यानी कि जब अलार्म बजे तो उसने जोड़ दिया तो बंद हो जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पे बंद नहीं होगा। क्यों? क्योंकि पता तो चल जाए कि यहाँ कट गया है, तो सिंपल सा है। अब कौन, जब आप कंट्रोल रूम से डीएक्टिवेट करेंगे तभी एक्टिवेट होगा। तो इस प्रोग्राम को अगर आप सेंसर्स वगैरह सारी चीज़ें लगाकर PLC में अपलोड करेंगे तो सिंपली आप ये देख पाएंगे कि यह काम कर रहा है। तो सिंपली आप प्रोग्राम को देखिए एक बार और करा के दिखाते हैं। एक्टिवेट करा दिया, मोशन हुआ, जैसे मोशन हुआ अलार्म बजने लगेगा। अब अलार्म कोई बंद नहीं कर सकता तब तक जब तक कंट्रोल रूम से खुद ना बंद किया जाए।
आप कंट्रोल रूम से मान लीजिए सिस्टम एक्टिवेट कर दिया गया और खिड़की भी कट गई, खिड़की कट गई, मान लीजिए खिड़की कटी तो ये एनओ बनेगा। आफ्टर that दस S S H eight NO बटा और अलार्म एक्टिवेट हो जाएगा। कोई खिड़की जोड़ भी देगा तो भी अलार्म एक्टिवेट रहेगा, तब तक उसको ऑफ नहीं करेंगे, ठीक है। अब अलार्म एक्टिवेट कर दिया मान लीजिए सिस्टम को और आपने देखा कि खिड़की भी कट गई और खिड़की कटने के अलावा देखिए आप अगर मान लीजिए कोई मोशन भी हो गया वहाँ पे तो पूरी तरीके से अलार्म बजता रहेगा। खिड़की अगर जोड़ भी दे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, भाग भी जाए, भागने के लिए मोशन अगर डीएक्टिवेट हो तो भी, लेकिन अलार्म सिस्टम एक्टिवेट रहेगा। I hope कि अब ये सारी चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी बेटा। अब हम धीरे धीरे आपको सेंसर की तरफ बढ़ेंगे तो हम आपको एक एक सेंसर कर, बताना शुरू करेंगे। तो पी I R motion ये सारी चीज़ें प्रीवियस लेक्चर में हमने सेंसर एक, एक लेक्चर में हमने सेंसर्स के बारे में डिफाइन किया है, आप वहाँ पर पढ़ें, you will be able to learn there properly. So you should have to pay your attention there और काफ़ी मज़ेदार चीज़ें होंगी तो आपको ये सीखने को मिलेगा। ओके, तो आप लोग इन्फॉर्म करें और क्लासेस रेगुलरली अटेंड करें। It will be so beneficial for you regarding to the learning and regarding to the PLC program. PLC की पूरी हम सीरीज लेके चलेंगे, फिर आपको पैनल डिजाइनिंग की तरफ हम बढ़ाएंगे, ऑटो कैड इलेक्ट्रिकल और इन सारी चीज़ों में भी आप लर्न करेंगे। So we should have to finish this one today. Okay, see you tomorrow at the time of the class. Thank you to be here.